हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं Practice Set 39। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, Suresh and Ramesh together invested one lakh forty four thousand rupees in the ratio four is to five and bought a plot of land. मतलब रमेश एंड सुरेश दोनों ने कितना इन्वेस्ट किया, one lakh and forty four thousand. मतलब दोनों ने कितने पैसे लगाए टोटल, ये मनी जो है ये है टोटल इन्वेस्टमेंट, ये उन्होंने किया in the ratio of four is to five. मतलब फोर एस टू फाइव के रेशियो में इन्होंने one lakh and forty four thousand rupees जो है वो इन्वेस्ट किए। And bought a plot of land, मतलब उन्होंने एक लैंड का एक प्लॉट खरीदा इस मनी से। After some years they sold it at a profit of twenty percent. उसके बाद इन्होंने ये जो प्लॉट खरीदा था उसको ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट में उन्होंने क्या कर दिया, सेल कर दिया, मतलब बेच दिया। That means किसके ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट में, वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड जो है इस मनी में उनको ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हुआ। That means profit कितना हुआ, उसके लिए हमको निकालना होगा one lakh and forty four thousand का ट्वेंटी परसेंट निकालना होगा, तो वो होगा उनका total profit. What is the profit each of them got, मतलब सुरेश को कितना प्रॉफिट हुआ और रमेश को कितना प्रॉफिट हुआ, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करने वाले हैं, हमको प्रॉफिट जो है इंडिविजुअल प्रॉफिट हमको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम टोटल प्रॉफिट फाइंड आउट करेंगे। तो टोटल प्रॉफिट कैसे होगा, वो होगा जो टोटल इन्वेस्टमेंट है उसका ट्वेंटी परसेंट जो था वो प्रॉफिट था। तो सबसे पहले हम इसका ट्वेंटी परसेंट फाइंड आउट करेंगे। हम फोर एस टू फाइव के रेशियो में इंडिविजुअली फाइंड करेंगे कि सुरेश को कितना प्रॉफिट हुआ है और रमेश को कितना प्रॉफिट हुआ है। तो हमको फाइंड आउट करना है what is the profit each of them got, मतलब सुरेश को कितना प्रॉफिट हुआ है और रमेश को कितना प्रॉफिट हुआ है, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए हमको सबसे पहले टोटल प्रॉफिट जो है वो फाइंड आउट करना है। तो ये हम स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। इसमें जो गिवन पार्ट है वो हम लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हम फाइंड आउट कर रहे हैं कि टोटल प्रॉफिट कितना हुआ है, फिर इस प्रॉफिट को हम रमेश और सुरेश में डिवाइड करेंगे फोर एस टू फाइव के रेशियो में। तो गिवन पार्ट में आप देख सकते हैं हमको सबसे पहले दिया हुआ है टोटल इन्वेस्टमेंट, तो वो हम लिख लेते हैं। टोटल इन्वेस्टमेंट है one lakh forty four thousand. Next जो हमको दिया हुआ है प्रॉफिट परसेंट दिया हुआ है, है ना। प्रॉफिट परसेंट कितना दिया हुआ है, ये हमको दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट। नाउ ये प्रॉफिट परसेंट में से हमको टोटल प्रॉफिट फाइंड आउट करना है, तो वो हम लिख सकते हैं therefore Total profit is equals to 20% of 1,44,000। मतलब यहाँ पे हम 20% फाइंड आउट करने वाले हैं 1,44,000 का। तो ये हम 20% फाइंड आउट कर सकते हैं। हम 20% को लिख सकते हैं 20 अपॉन 100। ऑफ को हम रिप्लेस कर सकते हैं मल्टीप्लाई साइन से। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन। और यहाँ पे हम लिखेंगे 1,44,000। Now next step में हम इसको रिड्यूस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये जीरो को ये जीरो से कैंसिल कर सकते हैं, ये जीरो को ये जीरो से कैंसिल कर सकते हैं, क्योंकि ये वाला जो पार्ट होता है ये it's a part of numerator. तो ये हमने रिड्यूस कर लिया। अब आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर में सिर्फ 1 बाकी है, that means कुछ भी नहीं है हमारे पास डिनोमिनेटर में। तो जो बाकी के पार्ट है वो हम लिख लेते हैं। तो ये हो गया 20 और ये जो बाकी का है वो हम लिख सकते हैं 1440। नाउ अभी आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे 28,800। तो ये हो गया टोटल प्रॉफिट, मतलब 1,44,000 का जो 20% है ये हो गया उनका टोटल प्रॉफिट। टोटल प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ, ये दोनों का प्रॉफिट है। इंडिविजुअल किसको कितना प्रॉफिट हुआ है वो हमको फाइंड आउट करना है। अब नेक्स्ट हम लिख सकते हैं proportion of investment of Suresh and Ramesh, मतलब किस प्रोपोर्शन में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था सुरेश एंड रमेश ने, is equals to four S to five. ये हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सुरेश का जो है वो 4 है और रमेश का 5 है, that is four S to five के रेशियो में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। Now we can write let the profit of Suresh be 4x and that of Ramesh be 5x. इस 4x Suresh का प्रॉफिट है एंड 5x जो है वो रमेश का प्रॉफिट है। तो ये हमने लिख लिया। अब हम इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं। तो प्रॉफिट किसका है, दोनों का है। That means Suresh का प्रॉफिट प्लस रमेश का प्रॉफिट is equals to, तो what was the total profit, 28,800। तो ये हो गया टोटल प्रॉफिट। अब हम इसको ऐड कर लेते हैं, four x plus five x, ये कितना हो जाएगा नाइन एक्स। तो हम लिख सकते हैं nine x equals to 28,800। अब हम इसको अब हम इसमें x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, तो x is equals to हो जाएगा 28,800 अपॉन 9। अब इसको आप डिवाइड कर सकते हैं, ये आप हो जाएगा नाइन वन ज़ा नाइन और यहाँ पे ये हो जाएगा नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ये एक बाकी है, ये इसके सामने आ गया, तो ये हो जाएगा नाइन टू ज़ा एटीन और ये जो टू जीरो है इसको हमने एज इट इज लिख लिया। That means what is the value of x? X is equals to 3200। अभी हमारे पास x की वैल्यू आ गई है, तो ये हम लिख सकते हैं therefore Suresh profit is equals to four x, क्योंकि हमने सपोज किया था कि सुरेश का प्रॉफिट है फोर एक्स, तो हमारे पास x की वैल्यू है जिसको हम इसमें पुट कर सकते हैं। तो ये हम लिख सकते हैं फोर इंटू एक्स की वैल्यू है 3200। अभी आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा फोर जीरो ज़ा जीरो, फोर जीरो ज़ा जीरो, फोर टू ज़ा एट और ये हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। दैट मीन्स सुरेश का प्रॉफिट कितना हुआ 12,800 rupees. In the same way अब हम रमेश का प्रॉफिट कितना है वो भी निकाल लेते हैं। So Ramesh profit equals to, ये हमने सपोज किया था फाइव एक्स है, तो सेम हम लिखेंगे फाइव इंटू एक्स के प्लेस में जो एक्स की वैल्यू आई थी वो हम लिख लेते हैं। तो ये हमने लिख लिया। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा फाइव जीरो ज़ा जीरो, फाइव जीरो ज़ा जीरो, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो लिखा, वन कैरी किया, फाइव थ्री ज़ा fifteen plus one sixteen, that is sixteen thousand. मतलब सुरेश का प्रॉफिट कितना हो गया 16,000। तो ये इसका कंक्लूजन हम लिख सकते हैं, therefore the profit earn by Suresh and Ramesh are rupees 12,800 and rupees 16,000 respectively. Second question है, Virat and Samrat together invested 50,000 and 1,20,000 rupees to start a business. मतलब विराट और सम्राट टुगेदर मतलब दोनों ने साथ में इन्वेस्टमेंट किया। तो विराट ने कितना इन्वेस्ट किया, 50,000 का इन्वेस्ट किया। तो सम्राट ने 1,20,000 रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। तो देखो इसमें क्या डिफरेंस है फर्स्ट और सेकंड वाले क्वेश्चन में। फर्स्ट में आपको इन्वेस्टमेंट जो था वो रेशियो में दिया हुआ था, बट ये सेकंड वाले क्वेश्चन में डायरेक्ट आपको यहाँ पे मनी दी हुई है कि विराट ने कितना इन्वेस्ट किया और सम्राट ने कितना इन्वेस्ट किया है। तो जो टोटल इन्वेस्टमेंट क्या होगा, ये दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमको टोटल इन्वेस्टमेंट मिल जाएगा।
They suffered a loss of 20%. तो फर्स्ट क्वेश्चन में आप देखो आपको प्रॉफिट था 20% का, अब यहाँ पे लॉस है 20% का, तो हमको टोटल इन्वेस्टमेंट मतलब ये दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल इन्वेस्टमेंट मिल जाएगा, फिर उसका हम 20% लॉस जो है वो फाइंड आउट करेंगे। How much loss did each of them incur. तो पहले हमने बताया था कि दोनों को प्रॉफिट कितना हुआ है, यहाँ पे हमको बताना है कि ये दोनों को लॉस कितना हुआ है। यहाँ पे हमको क्या दिया हुआ था, एक प्रोपोर्शन दिया हुआ था, तो यहाँ पे प्रोपोर्शन नहीं दिया है, तो प्रोपोर्शन हम यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं ये जो मनी हमको दी हुई है उसके बेसिस पे। तो अब हम यहाँ पे इसका लॉस फाइंड आउट करते हैं। तो लॉस फाइंड आउट करने से पहले हमको टोटल लॉस कितना हुआ है वो, मतलब उसके टोटल इन्वेस्टमेंट में टोटल लॉस कितना हुआ है वो हम सबसे पहले फाइंड आउट करते हैं। तो ये भी बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 1 की तरह है, बस यहाँ पे प्रॉफिट है और यहाँ पे लॉस है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है। इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है कि दोनों ने कितनी कितनी मनी लगाई है। इन्वेस्ट का मतलब है हमने कितना इन्वेस्ट किया, मतलब हमने कितनी मनी दी है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है, तो ये दोनों का हम लिख लेते हैं। तो ये हो गया टोटल इन्वेस्टमेंट 50,000, 1,20,000। नाउ ये दोनों को हम ऐड कर लेते हैं। तो जब आप इसको ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 1,70,000। तो ये हो गया टोटल इन्वेस्टमेंट। अभी लॉस जो है वो कितना हुआ है, लॉस परसेंट हमको कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, 20% की, मतलब उनको 20% का लॉस हुआ है। तो नाउ हम फाइंड आउट करते हैं टोटल लॉस, टोटल उनको लॉस कितना हुआ है। तो लॉस कितना हुआ है उसको 20% ऑफ 1,70,000, मतलब जो ये टोटल इन्वेस्टमेंट है 1,70,000 का, उसमें उनको 20% लॉस हुआ है। तो हम इसका 20% फाइंड आउट कर लेते हैं। तो पर तो ये 20% का मतलब हो गया 20 upon 100 of means multiply 1,70,000। तो ये हमने लिख लिया। अब हम इसको रिड्यूस कर लेते हैं। तो देखो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल किया, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हुआ। अभी जो बाकी के पार्ट हैं उसको हम एज इट इज लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा 20 इंटू 1700, ट्वेंटी इंटू ये कितना हो जाएगा 34, और बाकी के जितने जीरो हैं वो आप लिख सकते हैं। हो गया 34,000, तो 34,000 का लॉस हुआ। दैट मीन्स हमने टोटल लॉस फाइंड आउट कर लिया है। अब उनको इंडिविजुअली कितना लॉस हुआ है वो भी हम फाइंड आउट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमको प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो ये हम सबसे पहले निकाल लेते हैं कि प्रोपोर्शन क्या है, किस प्रोपोर्शन में उन्होंने इन्वेस्ट किया है। So we can write proportion of investment.
तो इन ये 50,000, 1,20,000। तो इसे प्रपोर्शन हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे है 1 2 3 4 0, 1 2 3 4 0। तो ये हमने इसको ये 4 0 से ये 4 0 को कैंसिल किया तो हमारा प्रोपोर्शन ये कितना हो जाएगा, जो बाकी के पार्ट है वो हम लिख लेते हैं five raise to twelve. That means ये हमारा हो जाएगा proportion, that is five raise to twelve. अब हम इंडिविजुअली उनका लॉस फाइंड आउट करते हैं। तो हम तो ये हमने लिख लिया, let the loss incurred by Virat be five x, because इनका रेशियो हम देख रहे हैं यहाँ पे 5 है और यहाँ पे 12 है। That means Virat be five x and Samrat be twelve x, right. Five x that is investment done by Virat plus twelve x that is the investment done by Samrat is equals to total loss जो है वो कितना हुआ था, 34,000 हुआ था, ये हमने फाइंड आउट किया था। नेक्स्ट अब हम इसको ऐड कर लेते हैं तो 5 प्लस 12 हो जाएगा seventeen x. So seventeen x is equals to 34,000। Next अब हम x की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो x is equals to we can write 34,000 upon 17. Now we can reduce it, then it will be 17 ones are 17 and 17 twos are 34. 30 we will write as it is, that is 2000. This is equals to 2000. Therefore, that's loss equals to 5x. Now 5 into what is the value of x? 2000. ये हमने अभी फाइंड आउट किया था। अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन और three zero we can write as it is. मतलब विराट का लॉस कितना हुआ, 10,000 रुपीज का हुआ। नेक्स्ट जो लॉस है वो है सम्राट का लॉस, वो भी हम फाइंड आउट कर लेते हैं। So we can write therefore Samrat's loss is equals to 12x. Now 12 into x is 2000 equals to 12 twos are 24 and 30 we can write as it is. मतलब सम्राट का लॉस कितना हुआ, 24,000 रुपीज का हुआ।
नाउ अब हम इसका कंक्लूजन लिख सकते हैं। तो इसका कंक्लूजन हो जाएगा, therefore the loss incurred by Virat and Samrat are rupees ten thousand and rupees twenty four thousand respectively. अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है Shweta, Piyush and Nachiket together invested eighty thousand rupees. तो यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट कितना दिया हुआ है, eighty thousand rupees. Started a business of selling sheets and towels from Solapur. तो उन्होंने एक बिजनेस स्टार्ट किया एटी थाउजेंड रुपीज जो है वो टोटल इन्वेस्ट करके, जिसमें वो लोग सेल करते हैं sheets and towel. Shweta's share of the capital was thirty thousand rupees. Capital का मतलब है मनी, मतलब इस एटी थाउजेंड रुपीज में से जो थर्टी थाउजेंड रुपीज है वो किसने दिया था, श्वेता ने दिया था। एंड पीयूष ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। इस एटी थाउजेंड रुपीज में पीयूष ने ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज दिए थे। देखो आपको यहाँ पे श्वेता ने कितने पैसे दिए, थर्टी थाउजेंड रुपीज। पीयूष ने कितने पैसे दिए, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। तो at the end of the year they had made a profit of twenty four percent, मतलब ट्वेंटी फोर परसेंट का उनको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। किसमें, व्हाट नचिकेत्स इन्वेस्टमेंट। तो नचिकेत का कितना इन्वेस्टमेंट है वो हमको फाइंड आउट करना है। देखो फर्स्ट वाला पार्ट जो है कि नचिकेत का इन्वेस्टमेंट कैसे फाइंड आउट करना है, ये बहुत इजी है। जैसे अगर टोटल मनी कितनी है, एटी थाउजेंड रुपीज है, उसमें श्वेता ने कितने दिए, थर्टी थाउजेंड दिए, पीयूष ने कितने दिए, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज दिए। तो ऑब्वियसली थर्टी थाउजेंड प्लस ट्वेल्व थाउजेंड को जब आप ऐड करोगे, है ना, तो जो ऐड करने के बाद एटी थाउजेंड में से जब आप माइनस करोगे तो वो किसकी मनी होगी, नचिकेत की होगी। ना देखो सेकंड एक और इसमें पॉइंट है जो हमको फाइंड आउट करना है, and what was his share of profit, मतलब नचिकेत का कितना शेयर ऑफ प्रॉफिट है, मतलब उसको कितना प्रॉफिट होगा वो हमको फाइंड आउट करना है। तो चलो ये भी हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना क्वेश्चन नंबर थ्री। तो एज यूजुअल सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है। टोटल इन्वेस्टमेंट तो ये हमको गिवन है कि रुपीज एटी थाउजेंड जो है वो क्या है, टोटल इन्वेस्टमेंट है। सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं कि नचिकेत का इन्वेस्टमेंट कितना है। नचिकेत इन्वेस्टमेंट, तो नचिकेत का इन्वेस्टमेंट कितना होगा ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। टोटल इन्वेस्टमेंट ये जो है ये टोटल इन्वेस्टमेंट, इसमें से हम माइनस करेंगे। क्या माइनस करेंगे? सबसे पहले हम लिखेंगे Shweta's investment, Piyush investment. That means Nachiket का इन्वेस्टमेंट अगर हमको फाइंड आउट करना है तो हमको श्वेता का इन्वेस्टमेंट और पीयूष का इन्वेस्टमेंट है, ये दोनों को टोटल करेंगे और जो टोटल आएगा उसमें से हम उसको हम माइनस करेंगे एटी थाउजेंड रुपीज से। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है? एटी थाउजेंड रुपीज है। माइनस श्वेता का इन्वेस्टमेंट कितना है, ये हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि श्वेता का इन्वेस्टमेंट है थर्टी थाउजेंड रुपीज, प्लस पीयूष का इन्वेस्टमेंट कितना है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज, ये भी हमने लिख लिया। तो अब हम इसको ऐड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा eighty thousand minus thirty thousand plus twelve thousand, इसको आप ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी टू थाउजेंड। ये दोनों आप एट्टी थाउजेंड में से फोर्टी टू थाउजेंड को माइनस करेंगे तो आपको कितना मिलेगा थर्टी एट थाउजेंड। मतलब ये जो थर्टी एट थाउजेंड है ये किसका इन्वेस्टमेंट है, नचिकेत का इन्वेस्टमेंट है। तो हमने जो फर्स्ट आंसर है वो हमको मिल गया है। प्रॉफिट परसेंट हमको कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, प्रॉफिट परसेंट है twenty four percent, twenty percent of total investment. So first हम फाइंड आउट करते हैं देयरफॉर टोटल प्रॉफिट वो कितना हुआ है, तो हम लिख सकते हैं twenty four percent of eighty thousand. Twenty four percent को हम लिख सकते हैं twenty four upon hundred of means multiply eighty thousand. Now next इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये टू जीरो से ये टू जीरो को हमने कैंसिल कर दिया, तो नेक्स्ट जो रिमेनिंग पार्ट है वो है ट्वेंटी फोर इंटू एट हंड्रेड। तो ये करेंगे इसको मल्टीप्लाई तो आपको मिलेगा one nine two zero zero, that is nineteen thousand two hundred. It means कि आपका जो टोटल प्रॉफिट है वो कितना है नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो ये हमने टोटल प्रॉफिट फाइंड आउट कर लिया है। अब हमको क्या करना है, नचिकेत का प्रॉफिट कितना है वो हमको फाइंड आउट करना है। करने के लिए ये जो प्रॉफिट है ये तीनों का प्रॉफिट है, पीयूष एंड नचिकेत, ये तीनों का टोटल प्रॉफिट है। लेकिन हमको क्वेश्चन में दिया है कि नचिकेत का प्रॉफिट कितना है वो हमको फाइंड आउट करना है, तो वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं प्रोपोर्शन के बेसिस पे। सबसे प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट, So proportion of investment हम कैसे निकाल सकते हैं? पहले तो सबने जितना जितना इन्वेस्टमेंट किया है वो लिख लेते हैं। तो श्वेता का इन्वेस्टमेंट कितना था? थर्टी थाउजेंड का था। पीयूष का इन्वेस्टमेंट कितना था? ट्वेल्व थाउजेंड था। तो ये भी नचिकेत का इन्वेस्टमेंट कितना है? थर्टी एट थाउजेंड का है। तो ये हमने लिख लिया। अब हम इसका प्रोपोर्शन निकालने के लिए हम इसके जीरोस को कैंसिल करते हैं, बट वो आप कैंसिल करते हो वो सब में सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो वन टू थ्री फोर जीरोस है, यहाँ पे वन टू थ्री जीरो है, यहाँ पे वन टू थ्री जीरो है। मतलब ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ फोर जीरो को डायरेक्ट कैंसिल कर दिया या थ्री को कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, ये सब सेम होना चाहिए। तो देखो one two three zero, one two three, three zeros तो सब में है। तो हम सबसे पहले काम करते हैं, ये थ्री थ्री जीरोस को कैंसिल कर देते हैं। तो ये हमने थ्री जीरोस को कैंसिल कर दिए, तो यहाँ पे कितना बाकी है? थर्टी थर्टी एट। अभी आप देख सकते हैं कि क्या आप इसको और रिड्यूस कर सकते हो। हाँ, हम इसको टू से रिड्यूस कर सकते हैं। आप डायरेक्ट भी लिखेंगे तो मल्टीप्लीकेशन ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इसके लिए हम इसको इजी करने के लिए इसको और थोड़ा रिड्यूस कर लेते हैं। तो हम इसको टू से रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा टू फिफ्टीन ज़ा और ये हो जाएगा टू सिक्स ज़ा और ये हम कर सकते हैं टू वन ज़ा एंड टू नाइन ज़ा एटीन। आप देखोगे कि आप इसको फर्दर रिड्यूस करना चाहोगे तो वो नहीं हो सकता है। जैसे थ्री में अगर आप थ्री के टेबल से करोगे तो ये दोनों रिड्यूस हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता। दैट ये हो गया प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट। अब हमको प्रोपोर्शन मिल गया है। Now we can write let the profit of Shweta, Piyush and Nachiket be, तो ये हमने प्रोपोर्शन कितना निकाला था? श्वेता का था फिफ्टीन एक्स हम ले सकते हैं, पीयूष का हम ले सकते हैं सिक्स एक्स एंड नचिकेत का था नाइनटीन एक्स। तो ये इनके रिस्पेक्टिवली fifteen x plus six x plus nineteen x is equals to nineteen thousand two hundred. मतलब ये क्या है, इनका प्रोपोर्शन है, प्रॉफिट प्रोपोर्शन हम निकाल रहे हैं और ये इनका टोटल प्रॉफिट जो था नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड ये हमने फाइंड आउट किया था। अब इसको fifteen plus six plus nineteen, therefore आप इसको ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा forty x. इस forty x is equals to हो जाएगा नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड।
अभी आप x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, तो x is equals to हो जाएगा 19,200 अपॉन 40। तो ये आपने लिख लिया। अब आपको इसको रिड्यूस करना होगा, तो ये आप कैसे कर सकते हैं, ये हो जाएगा, ये जीरो से ये जीरो को आप कैंसिल कर सकते हैं, तो आप इसको 4 के टेबल से कर सकते हैं। ये हो जाएगा 4 वन ज़ा फोर, और आप इसको करेंगे तो ये हो जाएगा 4 फोर ज़ा सिक्सटीन। अभी ये 19 था तो 19 माइनस 16 कितना हो जाएगा, 3 बाकी है, तो 3 जो है वो इसके सामने आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 4 एट ज़ा हो जाएगा 32, और जो 0 है उसको हम एज इट इज लिख सकते हैं। That is now what is the value of x, that is 480। तो ये हमने x की वैल्यू फाइंड आउट कर ली है। अभी यहाँ पे हमको इंडिविजुअली सबका नहीं निकालना है, सिर्फ क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है कि हमको नचिकेत का प्रॉफिट जो है वो फाइंड आउट करना है। So we can write Nachiket's profit. तो नचिकेत का प्रोपोर्शन कितना था, 19x था, तो हम लिख सकते हैं 19 इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है, 480 है, तो 19 को आप 480 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 9120 और ये हो जाएगा आपका आंसर। अब हम इसका कंक्लूजन लिख सकते हैं। Therefore Nachiket's investment is rupees 38,000 and his profit is rupees 9120। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 में दिया हुआ है A and B shared a profit of rupees 24,500 rupees in the proportion three raise to. यहाँ पे हमको प्रॉफिट दिया हुआ है और प्रोपोर्शन दिया हुआ है। Each of them gave 2% of his share of profit to the soldiers welfare fund. है उसमें अपने प्रॉफिट का मतलब ए ने अपने प्रॉफिट का 2% दिया और बी ने अपने प्रॉफिट का 2% जो है वो सोल्जर्स वेलफेयर फंड में दे दिया। नाउ हमको क्या फाइंड आउट करना है, what was the actual amount given to the fund by each of them. Welfare fund है, इसमें ए ने कितना अमाउंट दिया और बी ने कितना अमाउंट दिया, ये हमको फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पे हमको प्रोपोर्शन ऑफ शेयर जो है वो कितना दिया हुआ है वो हम लिख लेते हैं, प्रोपोर्शन ऑफ शेयर। तो प्रोपोर्शन ऑफ शेयर हमको दिया हुआ है three S to seven. Now हम लिख सकते हैं let the profit of A and B be rupees, suppose A को कितना प्रॉफिट हुआ है, थ्री एक्स हुआ है, तो ये हम इसके प्रोपोर्शन के बेसिस पे लिख रहे हैं कि सपोज ए को प्रॉफिट हुआ है थ्री एक्स एंड बी को प्रॉफिट हुआ है रुपीज सेवन एक्स, क्योंकि हमारे पास टोटल प्रॉफिट है तो हमको सबसे पहले इंडिविजुअल उनको प्रॉफिट कितना हुआ है वो फाइंड आउट करना है। So let the profit of A and B be rupees three x and rupees seven x respectively. हम यहाँ पे प्रॉफिट फाइंड आउट नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो हमको ऑलरेडी गिवन है। अभी हमको ए को कितना प्रॉफिट हुआ है और बी को कितना प्रॉफिट हुआ है वो हम सबसे पहले फाइंड आउट कर रहे हैं। तो हम लिख सकते हैं three x plus seven x is equals to twenty four thousand five hundred. Now three plus seven हो जाएगा ten x, so ten x is equals to twenty four thousand five hundred. Now next x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x is equals to हो जाएगा twenty four thousand five hundred upon ten. यहाँ पे हम ये जीरो से ये जीरो को कैंसिल कर सकते हैं, that is हमारे x की वैल्यू कितनी हो जाएगी two four five zero, that is two thousand four hundred and fifty जो है ये हो जाएगी x की वैल्यू। अब हम प्रॉफिट अर्न बाय ए, तो प्रॉफिट अर्न बाय ए, तो इसका प्रोपोर्शन हमने क्या लिया था, थ्री एक्स था। सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितनी आई है टू फोर फाइव जीरो, इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा सेवन थ्री फाइव जीरो। तो मैंने क्या किया, ए का प्रॉफिट जो है वो निकाल लिया। अब ये जो ए का प्रॉफिट है इसका टू परसेंट उन्होंने किसको दिया है, सोल्जर्स वेलफेयर फंड में दिया है। दैट मीन्स इस अमाउंट का हमको टू परसेंट निकालना है। So we can write amount given by A equals to, मतलब ए ने कितना अमाउंट दिया है, two percent of his profit, मतलब उसके प्रॉफिट का टू परसेंट उन्होंने दिया है। और प्रॉफिट क्या है, ये है उसका प्रॉफिट, हमने अभी फाइंड आउट किया है। सो that is two percent मतलब two upon hundred into profit कितना है उसका, सेवन थ्री फाइव जीरो। तो ये था इसका प्रॉफिट। अब हम इसको रिड्यूस करते हैं, तो ये ज़ीरो से ये ज़ीरो को आप कैंसिल कर सकते हैं, इसको आप कर सकते हैं टू वन ज़ा टू और ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। अभी आप रिड्यूस कर सकते हैं फाइव वन ज़ा फाइव और इसको आप करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव और ये टू इसके सामने आ गया तो ये हो गया ट्वेंटी थ्री। तो आप लिख सकते हैं फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, अभी थ्री इसके सामने हो गया तो ये हो गया थर्टी फाइव। तो आप लिख सकते हैं फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, दैट इज ये कितना आ गया one forty seven. It means the amount given by A is two percent of his profit, that is one forty seven rupees किसने दिया, ए ने दिया। अब सेम ऐसे ही हम बी वाले पार्ट के लिए भी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बी का प्रॉफिट फाइंड आउट करते हैं, उसके बाद उस प्रॉफिट का टू परसेंट हम फाइंड आउट करेंगे। तो हम लिख सकते हैं earn by B equals to, ये कितना था इसका प्रोपोर्शन, सेवन एक्स था। तो सेवन इंटू एक्स की वैल्यू हमने कितने फाइंड आउट की थी, टू फोर फाइव जीरो। अभी आप सेवन में टू फोर फाइव जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा वन सेवन वन फाइव जीरो। ये आप इसको मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं। तो ये हो गया। नाउ ये हो गया उसका प्रॉफिट। अब इस प्रॉफिट का टू परसेंट उन्होंने दिया है, तो अब हम इस अमाउंट का टू परसेंट फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये हम लिख सकते हैं amount given by B. So कितना अमाउंट दिया है, two percent of his profit. तो उसका प्रॉफिट कितना था, one seven one five zero. So we can write two percent means two upon hundred into ये हम लिख सकते हैं वन सेवन वन फाइव जीरो। तो ये हमने लिख लिया। अब हम इसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये जीरो से ये जीरो को कैंसिल किया, ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू और ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। अगेन हम फाइव से इसको रिड्यूस कर सकते हैं, ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। यहाँ पे हम लिख सकते हैं फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू बाकी था, टू इसके सामने आ गया, ये हो गया ट्वेंटी वन। तो हम लिख सकते हैं टू फोर ज़ा ट्वेंटी, अभी एक वन बाकी था वो इसके सामने हो गया, तो ये हो गया fifteen, that is five three ज़ा fifteen. So the amount given by B is three four three. तो यहाँ पे हम इसका कंक्लूजन लिख सकते हैं, therefore the amount given by A and B to the soldiers welfare fund are rupees one forty seven and rupees three forty three respectively.
अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, Jaya, Seema, Nikhil and Nilesh put in all together three lakh sixty thousand rupees to form a partnership. तो उन्होंने पार्टनरशिप में इतने पैसे जो है ये टोटल इन्वेस्टमेंट किया। With their investment being in the proportion of, तो ये प्रोपोर्शन दिया हुआ है, जया का प्रोपोर्शन है थ्री, सीमा का है फोर, निखिल का सेवन और नीलेश का है six. What was Jaya's actual share in the capital, मतलब ये जो कैपिटल है, कैपिटल का मतलब होता है मनी, तो इस टोटल मनी में जया ने एक्चुअली कितने इन्वेस्ट किए हैं वो हमको फाइंड आउट करना है। तो वो हम कर सकते हैं with the help of this proportion, है ना। They made a profit of twelve percent, मतलब इस मनी में उनको ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। How much profit did Nikhil make, तो निखिल को कितना प्रॉफिट हुआ है वो हमको फाइंड आउट करना है, मतलब इंडिविजुअल। करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखो यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट कितना दिया हुआ है वो हम लिख लेते हैं सबसे पहले। तो टोटल इन्वेस्टमेंट ये है हमारा three lakh sixty thousand rupees का है total investment. Now next profit, profit percent जो है ये भी हमको दिया हुआ है कि उनको ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस टोटल इन्वेस्टमेंट का प्रॉफिट निकाल लेते हैं। So we can write therefore total profit. Total profit हम कैसे निकाल सकते हैं, total profit is equals to twelve percent of three lakh sixty thousand. So twelve hundred into of means into three lakh sixty thousand. तो ये हमने लिख लिया। अब आप देख सकते हैं ये टू जीरोस को हम ये टू जीरोस से कैंसिल कर सकते हैं। Is equals to ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू थ्री, जो बाकी का है वो हम लिख लेते हैं सिक्स जीरो जीरो। नेक्स्ट अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, वीडियो को पॉज करके आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो आपको मिलेगा ये four three to zero zero. इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया हमारा forty three thousand two hundred rupees का प्रॉफिट है। Now next हमने टोटल प्रॉफिट तो फाइंड आउट कर लिया। अब हम देखते हैं कि प्रोपोर्शन हमको क्या गिवन है। प्रोपोर्शन है वो हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है three raise to four raise to seven raise to six. तो ये प्रोपोर्शन हमको दिया हुआ है। Now we can write let the investment ऑफ कौन कौन है, Jaya, Seema, Nikhil and Nilesh be rupees. तो इनके प्रोपोर्शन के बेसिस पे हम लिख सकते हैं क्या क्या है उनका इन्वेस्टमेंट, हम लिख सकते हैं ये प्रोपोर्शन के बेसिस पे three x, four x, seven x and six x, ये हमने लिख लिया रिस्पेक्टिवली। कर सकते हैं, हमको x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम लिख सकते हैं three x plus four x plus seven x plus six x is equals to sixty thousand. देखो यहाँ पे हमको क्या निकालना है, जया का जो एक्चुअल शेयर है वो हमको फाइंड आउट करना है, मतलब कि जया ने टोटल कितने मनी उसमें इन्वेस्ट किए हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, टोटल मनी को लिखा है। नाउ आप इसको ऐड करेंगे तो आप ये सबको ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा twenty x. Twenty x is equals to हो जाएगा three lakh sixty thousand. Now x is equals to हो जाएगा three lakh sixty thousand upon twenty. अब आप इसको रिड्यूस कर सकते हैं, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो को आपने कैंसिल किया, ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, वन टू थ्री ज़ीरो बाकी हैं, वन टू थ्री ज़ीरोज़ आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो कितनी हो जाएगी, एक्स इज इक्वल्स टू हो जाएगा एटीन थाउजेंड। तो ये आपने x की वैल्यू लिख ली। अभी हम सबसे पहले जया का इन्वेस्टमेंट कितना है वो हमको फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पे सकते हैं देयरफॉर जयाज इन्वेस्टमेंट, जया का इन्वेस्टमेंट कितना है आप देख सकते जो है वो जया का है, तो Jaya's investment is equals to हो जाएगा three x. So three into x की वैल्यू कितनी आई है, एटीन थाउजेंड रुपीज आई है। तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, that is Jaya का जो इन्वेस्टमेंट है वो कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड। अभी देखो फर्स्ट पार्ट तो हमने फाइंड आउट कर लिया, what was Jaya's actual share in the capital, मतलब वो कैपिटल में जया का कितना शेयर था वो हमको मिल गया है। एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, they made a profit of twelve percent, how much profit did Nikhil make. तो निखिल को कितना प्रॉफिट हुआ है वो हमको फाइंड आउट करना है नेक्स्ट। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं प्रॉफिट made by them. हमने फाइंड आउट किया है कि उनको टोटल कितना प्रॉफिट हुआ है, तो ये 200, तो ये था उनका टोटल प्रॉफिट जो हमने ऑलरेडी फाइंड आउट किया था ट्वेल्व परसेंट के, 12% से। नाउ हम लिख सकते हैं देयरफॉर वी कैन राइट उसके प्रपोर्शन। यहाँ पे अगेन हमको x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये हो जाएगा three x plus four x plus seven x plus six x is equals to total profit. अभी हम यहाँ पे प्रॉफिट फाइंड आउट करना है, इसके लिए हम यहाँ पे टोटल प्रॉफिट लिखेंगे। जब हमको लिया, अभी आप इसको अगेन ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा twenty x, twenty x is equals to forty three thousand two hundred. अब हम x की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, तो x इज इक्वल्स टू हो जाएगा four three two zero zero upon twenty. तो इसको भी आप रिड्यूस कर सकते हैं, तो ये जीरो से ये टू जीरो, ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, और ये जीरो को आप एज इट इज लिख सकते हैं। दैट इज आपकी x की वैल्यू कितनी आ गई, 2160। तो ये हो गई आपके x की वैल्यू। सो, अभी हमको क्या करना है, निखिल का प्रॉफिट हमको निकालना है। So we can write Nikhil's profit is equals to, तो निखिल का प्रोपोर्शन कितना था, सेवन एक्स था, तो ये हम लिख सकते हैं सेवन इंटू एक्स की वैल्यू है 2160। इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 15120। तो ये हमको निखिल का प्रॉफिट कितना है वो भी फाइंड आउट कर लिया हमने। कहते हैं therefore Jaya's share in the capital was rupees 54,000 and the profit made by Nikhil was rupees 15,120.